तो दोस्तों हमारी पिछली कुछ वीडियोस मारोल सिनिमेडिक यूनिवर्स के उपर ही बनी है और आप लोगों के अच्छे रिस्पॉंस को देखते हुए मैं आपके लिए एक और इंट्रेसिंग वीडियो लेके आया हूँ आज हम MCU के उन करेक्टर से बारे में बात करेंगे जो के हमें Avengers Infinity War में एक नए लुक में लिखने वाले है इस वीडियो में हम बात करेंगे करेक्टर की फिजिकल एपिरेंस की उनके नए सूट की और कुछ करेक्टर के नए वेपन की तो आई ये रिखते हैं तो शुरुआत करते हैं MCU के सबसे नए सूपर हीरो से जो की है Black Panther Black Panther का उनने सबसे पहली वार देखा Civil War मुई में उसके Vibranium के सूट के साथ ये सूट हर तरह के शौक और Vibration को जेल सकता है और इसके साथ ही इसमें है ख़दरनाक Vibranium के Claws जो कि किसी भी चीज को खरोच सकते हैं लेकिन इस सूट में कमी ये है कि ये सूट बिल्कुल भी ऑटोमेडिक नहीं है मतलब इसे पहनने और उतारने के लिए बहुत मेहनत करने पड़ती है इस सूट का वेड भी बहुत जादा है और इसमें अटैक के लिए सिर्फ एक ही चीज है जो कि है ये Claw इस पुराने सूट को अपग्रेड की सक्त ज़रूरत थी इसलिए Black Panther यानि टचाला की भेंच शूरी ने उसके लिए एक नया सूट बनाया ये नया सूट बहुत ही हलका है और इसे पहनने के लिए जादा मेहनत ने करने पड़ती क्यूंकि ये सूट बनाया है बहुत ही छोड़े छोड़े नैनो रोबोट से ये नैनो रोबोट से तचाला की बोडी या उसके नेकलेस में फिट है तचाला की मरजी के मुतबिक ये रोबोट कभी वी एक सूट फॉर्म कर सकते है हलका और आटोमेटिक होने के अलावा इस सूट की और भी खासियत है जो कि है काइनेटिक एनर्जी को एब्सॉर्ब करना ब्लैक पेंथर का पिछला सूट शॉक और वाइब्सॉर्ब करके उसे चोट लगने से बचाता था लेकिन ये सूट किसी पी तरह की काइनेटिक एनर्जी को एब्सॉर्ब करके स्टोर कर लेता है और जरूरत पढ़ने पर इस एनर्जी से ब्लास्ट भी किया जा सकता है और ये एनर्जी लडाई के वक्त सूट पहनने वाले को ताकत भी देती है टचाला एनी ब्लैक पेंथर एवेंजर्स इनिफिनिटी वार्गर ट्रेलर में इसी सूट में लड़ते हुए दिखा इसके बावजूद भी टोनी स्टार्क ने स्पाइडर मैन होमकमिंग के एंड में पीटर पार्गर को एक नया सूट ओफर किया जिसे पीटर ने लेने से मना कर दिया था लेकिन इन्फिनिटी वार के ट्रेलर में पीटर हमें इसी नय सूट में दिखा स्पाइडर मैन का पिछला सूट ही इतना पावरफुल था कि अब देखना ही है कि ये नय सूट में और क्या कुछ नया है कई फैंस का ये मानना है कि ये सूट कॉमिक्स और अनिमेटेट स्टीरीज का आईरेन स्पाइडर सूट है कॉमिक्स में टोनी स्टार्क ने पीटर बागर को आईरेन स्पाइडर सूट दिया था लेकिन इस सूट का डिजाइन कॉमिक्स के सुपीरियर स्पाइडर मैन सूट जैसा लग रहा है इन्फिनिटी वार के ट्रेलर में पीटर को उसके नए सूट में देखने पर सभी को ये लग रहा था कि अब हमें स्पाइडर मैन का पुराना सूट नहीं दिखेंगा लेकिन Infinity War की एक नई वीडियो क्लिप में Peter उसके पुराने सूट में पी दिखा मतलब Infinity War में Peter कुछ टाइम तक इस पुराने सूट में रहेंगा और जब उसे इस सूट में कहीं कमी मैसूस होंगी तब जाकर वो Tony Stark से नय सूट लेंगा इसके बाद है Captain America इस बार Captain का लुक इतना चेंज हो गया है कि कई लोग तो उन्हें ट्रेलर देखकर पैशा नहीं नहीं पाए हमेशा Clean Shave और Tip Top रहने वाले Captain इस बार उन्होंने अपनी दाड़ी और बाल बढ़ा लिए है Captain का लुक चेंज होने का एक रीजन ये भी हो सकता है कि Civil War मुई के end में Captain गौर्मेंट की नजर में एक क्रिमिनल साबित हो गये थे तो हो सकता है कि Captain ने सबसे चुपने के लिए ये नया लुक अपनाया हो इस बार उनका सूट तो हो ही है जो कि उन्होंने Civil War में पैना था बस उनके सूट से अब ये स्टार निकल चुका है Civil War के end में Captain अपनी शील्ड तोनी स्टार के पास छोड़के चले गए थे और शील्ड के मिना Captain अदूरे है इसलिए टचाला ने उन्हें एक नई शील्ड दी है ये शील्ड हमें Captain के दोनों हातों में दिखी कॉमिक्स में Captain के पास ऐसी एक शील्ड थी जो कि दो हिस्सों में डिवाइड होती थी लेकिन यहाँ पर अभी तक ये दिखा नहीं कि Captain की ये शील्ड दो हिस्सों में डिवाइड हो रही है या फिर दो अलग-अलग शील्ड है लेकिन इतना मारा चल गया कि ये नई वाइवरेनियम की शील्ड एड़ेस्टेबल है मतलब छोटी या बड़ी हो सकती है Infinity War से ठीक पहले जिस हिरो के सबसे बुरे हाल हुए वो है Thor Thor लगमाउक मूई में सबसे पहले थे Thor का हतोर टूर गया फिर उसके कपड़े फट गए उसके बाल कड़ गए और बेचारा एक आख से अंदबी हो गया इस सब का नतीजा ये हुआ कि Thor अब पहले से जारा तकतोर है लेकिन बिना हतोरे के Thor बिना शील्ड के कैप्टन जैसा है बेशक Thor अब पहले से जारा तकतोर है लेकिन अगर वो थेनौस के उपर दुनिया भर की बिजली भी गिरा दे तो भी उसे हरा नहीं सकता इसलिए थौर को एक हतियार की जरूरत है और पिछले कुछ दिनों में थौर के नए हतियार को लेकर बहुत सारी फैन थेरी सामने आ चुपी है जिसमें से सबसे बढ़िया थेरी ये है कि थौर रॉकेट और गूर्ट के साथ नाइन रियाल में से एक नाइडा वैलर पर जाएंगा नाइडा वैलर प्लैनेट पर दौर्फ्स यानि बॉने रहते हैं जिनोंने थौर का हतियार म्यूनिर बनाया था थौर के हतोडे म्यूनिर को नाइडा वैलर के डॉर्स ने एक स्टार मतलर एक सूरज के अंदर उसकी गर्मी से बनाया था इंफिनिटी वार के ट्रेलर के इस सीन को देखने से ये लग रहा है कि ये जगा किसी सूरज के आसपास है और ये मशीन एक फोर्ज यानि एक भट्टी है और इसमें तब कर थौर अपना नया हतियार बना रहा है रिसेंटली कुछ टॉय कंपनी जिसके मॉडल सामने आये जिसमें थौर का नया वैपन दिखा और इस वैपन का हैंडल लकडे से बना है ये लकडे का हैंडल गूट की बॉड़ी जैसा लग रहा है तो हो सकता है कि थौर का नया वैपन बनाने के लिए गूट ने गुद को स तो अब बात करते हैं हम सभी के फेवरेट करेक्टर तोनी स्टार्क मतलब आयरेन मैन की फूरे MCU में जो चीज सबसे ज़ा अफग्रेड हुई है वो है आयरेन मैन का आर्मर आयरेन मैन वन में टोनी को सूट अफ होने के लिए बहुत टाइम लगता था फिर ये काम फोड़ा आसान हुआ और आयरेन मैन 3 के बात से तो सब कुछ ऑटेमेटिक हो गया लेकिन इसके बावजूद भी यहाँ पर प्रॉब्लम यह है के टोनी स्टार को अपने आर्मर के लिए हमेशा किसी ना किसी चीज पर डिपेंड रहना पड़ता है अगर वो किसी मुसिबत में पढ़ जाए और उसका आर्मर उस तक थोड़ी देरी से पहुचे तो उसकी जान भी जा सकती है इसलिए थैनौस से लड़ने के लिए टोनी को एक ऐसा आर्मर चाहिए जो कि हमेशा उसके पास रहे और जो डैमेज भी ना हो जबसे इनिफिनिडिव और का ट्रेलर सामने आया है तब से आयरेन मेन के नए सूट के वारे में बाते शुरू हो गई है बहुत से फैंस इसे कॉमिक्स का ब्लीडिंग एज आर्मर मान रहे है ब्लीडिंग एज आर्मर एक ऐसा आर्मर है जो कि Black Panther के नय सूट के जैसे ही बहुत ही छोड़ी नैनो मशीन से बना है कॉमिक्स में Tony Stark ने इन नैनो मशीन को अपनी बोड़ी के अंदर अपनी बोन्स यानी हड़ियों में फिट किया था और जब भी Tony को अपने सूट की ज़रूत परती तब ये मशीन तोनी के बोड़ी के बाहर आकर एक सूट फॉर्म कर लेती इस वीडियो क्लिप को दिखने पर बहुत से फैंस को ये लग रहा है कि ये Bleeding Edge Armor है लेकिन Bleeding Edge Armor के अलावा एक और ऐसा Armor है जो कि इसी तरह से काम करता है और वो है Model Prime Armor Bleeding Edge Armor और Model Prime Armor में जो बेसिक डिफरेंस है वो ये है कि Bleeding Edge Armor की Nano Machines को बोड़ी के अंदर फिट करना पड़ता है लेकिन Model Prime Armor की Nano Machines को बोड़ी के बाहर किसी भी अबजेक के फॉर्म में रखा जा सकता है कॉमिक्स में Model Prime Armor एक ब्रेसलेट की फॉर्म में था जो कि Tony की Mental Command मिलने पर Activate होकर एक सूट फॉर्म करता था Iron Man 3 में Tony ने Operation कराकर अपनी चेस से आर्क रियक्टर निकाल लिया था उसके बाद से सभी आर्क रियक्टर डारेक्टर उसके सूट में अटेच्च थे लेकिन इस बार हमें फिर से उसके चेस पर आर्क रियक्टर दिखा जो कि उसके कपलों के उपर फिट है तो हो सकता है कि जिस तरह से कॉमिक्स में उस ब्रेसलेट से पूरा आर्मर बनता था उसी तरह से Tony के इस आर्क रियक्टर से उसका नया सूट बन रहा हो Model Prime आर्मर का एक छोड़ा सा डेमो हम सीविलो और मूवी में देख चुके है जिसमें Tony ने एक वाच से अपने हाथ में एक छोड़ा सा गाउंट लेट बना लिया था कॉमिक्स में Model Prime आर्मर सबसे पावरफुल आर्मर है इसके बाद है हमारी फिमिल सूपर स्टार नताशा रोमन अफ मतलब ब्लैक वीडो अब तक हर मूवी में ब्लैक वीडो ने अपना हैस्टाइल चेंज किया है लेकिन उसके हैर का कलर हमेशा से ही रेड एफे ब्राउन था पर इस बार उसका लुक बिल्कुल चेंज हो गया है पर कुछ फैंस को ये हैरानी है कि इतना चेंज क्यों सीविल ओर में हमने देखा था कि ब्लैक वीडो केप्टन के अपोसिट टीम में थी मतलब गौर्मेंट के साइट थी लेकिन बाद में उसने कैप्टन और विंडर सोलजर की भागने में हल्प की मतलब कानून तोड़ दिया लेकिन मूवी के एंड में ब्लैक वीडो हमें बाकी लोगों की तरह जेल में नहीं दिखी मतलब वो जेल जाने से पहले ही भाग गई शायद इसलिए ब्लैक वीडो ने अपना लुक चेंज किया ताकि कोई उससे आसानी से पैचान ना पाए इसके बाद है विजन इंफिनिटी वर की ट्रेलर में विजन एक इंसान की रूप में दिखा जैसा कि हम जानते है कि माइन स्टोन की ओयर से विजन के पास बहुत सारी पावर से जिसमें से एक power है shape shifting और इसी power का इस्तमाल करके विजन ने इंसान का रूप लिया है विजन के human form में दिखने के दो reason हो सकते है पहला तो ये कि उसे Wanda के साथ में एक normal life जीना है और दूसरा reason ये कि Thanos से छुपने के लिए विजन ने इंसान का रूप लिया है लेकिन इंसान का रूप लेने के पावजूद भी विजन के सर पे ये mind stone दिख रहा है इस scene में Wanda विजन के mind stone के साथ कुछ कर रही है हो सकता है कि Wanda अपनी power से विजन का mind stone चुपाना चाह रही है या फिर ये mind stone आने वाले खत्रे के बारे में बता रहा है और सबसे लास करेक्टर है थेनोज इसके पहले जब हमने थेनोज को Guardians of the Galaxy और Avengers Age of Ultron के mid crate scene में देखा था तब वो बिल्कुल अलग दिख रहा था तब उसने कॉमिक्स के जैसे ही एक बड़ा सा आर्मर और हेलमेट पहना हुआ था और उसकी स्किन भी परपल का रखी थी लेगिन इस बार हमें थेनोज बिल्कुल अलग दिखा यहां थेनोज बिल्कुल कैजुवल लुक में है ना आर्मर ना हेलमेट और थेनोज की स्किन अब पिंक कलर की हो चुकी है तो दोस्तों ये थे वो कुछ important characters जो के हमें इनिफ्रिटिव ओर में एक नए लुक या फिर एक नए सूट में दिखने वाले है इसके अलावा बाकी characters या तो हमें अभी तख दिखे नहीं या फिर उन में जारा कुछ चेंज नहीं है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे like और share ज़रू करे और ऐसी interesting वीडियोज देखने के लिए सब्सक्राइब हीज़े हमारा चैनल और इस बेल को दबाईए ताकि आपको हमारी वीडियोज सही टाइम पर मिल सके